जह सरी राम ऐमारी गाड़ी निकल चुकी है लखनाव से आयुद्द्धा की और जह सरी राम जह सरी करते हैं जहा सरी कजा दियो सकत्वास टर्समें यह हमारे सारी यारी और याँकिरा की तियारी हो सब्सक्राइब हेदाखा और तर मंबामनी जी अथ हैmusic फिर आपको अयोद्द्या के दर्शन करना थे हैं तर्मा जी जाज़ाते हैं आज दरमा जी जाष्री रॉम् reason ये में दो मना रहे हैं दो कि भभश उज़ाओं बोलो जाष्री रहूराम जाष्री रॉमस्वराम बेश्री है जाष्री रहूराम यह बैसाब कोड़ा था पूडिया पर यह घायू यह इनने कूगा यूपी की ट्रैफिक विवस्ता भी काभी चरमराई सी रहती है कोई रेड़ लाइट को लो जाजा नहीं होता है स्ट्रिकली और इन्होंने यहां पे किर्टन वगरा भी चलू कर दिया है तास भी चलू उच कि यहीं पेड़ारी है कि अब भी आगे बैठे हैं कि अलेक्टर स्वीट पर अब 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 यह उतर ही है देखिए जश्ट बस में अमारी नो उता रहा है इस तरह का यहां पे बीट बड़का देखने को मिल रहा है यह देखिए इस गली से हम आये थे इधर भी काफी बीट बड़का है है काना जी में राम के दर्शन करने आये हैं चलो कि अब कि यह इंटरनेशनल वायटा महर्शी वाल में की अंतरस्ट यह वायटा यह दया हम लगना हूं यहां से 140 किलोमेटर है और एरपोर्ट 15 किलोमेटर है अब कि अब आयाराम की पोडी आ चुके है कोविन जी एंटर करें राम की पोडी में यहां पर आप अपना सनान कर सकते हैं घ्यान द्यान कर सकते हैं और मन्दिर के लिए प्रस्तान करेंगे यह राम की पोड़ी है यहां पे आप जल अगरा के लिए ले सकते हैं कुछ शॉपिंग कर सकते हैं यह है राम की पोड़ी यहां पे आप हम थोड़ा सा सनान करेंगे और फिद मंद्री के लिए प्रस्तान करेंगे यह बाबी लोग सब नाने लगे हैं यहाँ पर सामने भी देखे काफी लोग है यह ननी भी नाने जा रही है यह शर्मा जी कन्फ्यूज है नाय नाय लेकिन बामन से नान कर लो बामन से नान कर लो यह हमारा मैला मुक्ति मुर्चा बच्चा पर्थी सारे आगे हैं जग है नहीं कि अप्राइब कर दोगा है अपर इस हो यह उन्ते लोगार है यह च्राइब को लिक्षण ज़ी भी शुचरिए कि यह देखी आपको रस्ते में यहां पे अन्दर भी मिल जाएंगे और सामने यह बोड दिखाई दे रहा है अन्वान गटी यह रस्ता है मंदीर में जाने का मार्केट दुकान काफी शौप्स यहां पे खुली हुई है दोनों तरफ ही बीट बड़ा का कूब है यह हनुमान गड़ी का रस्ता आगया है तो हमने यहां पे जानकी मंगलम बोग परशाद पर आए यहां पर हमने हमारे सूज बगर निकाल दिया है और बैग भी यहां पे रख दिया है हमने हमारे परशाद लेकर के आगे यातर की और परस्तान करेंगे आपको हनुमान गड़ी वाला इस तरफ से नहीं जाना है आपको बिल्कुल सीधा इस तरफ से स्ट्रेट जाना है यहां पर विविंत रहेंगे लंगर वगरा भी मिल जाएंगे आपको यह देखिए चावल मिल रहे हैं प्री ओफ कोष्ट यह देखिए हनमान गड़ी का नजारा अब हनमान गड़ी मंदिर में हम जा रहे हैं श्री हनमान गड़ी यह हनमान गड़ी का मंदिर है रालू आप देख सकते हैं हमने यह से अनमान गड़ी के दर्शन भी किये बाला जी महराज गए और अब सामने की तरफ हम निकल रहे हैं जो राम जी का भवय मंदिर है आयोध्या मंदिर वो सामने आपको दिखाई दे रहे हैं यह ऐसे लाइनिंग सिस्टम है पूरे लाइन वाइज दर्शनार्थी ध्यान दे अपना अपना मोवाई एक्टिक डिवाईज जूता चाहिए कि अपना मतिर का निरमान भी चल रहा है और यहां पर आपका सिपियोटी चेक इन होगा एक एक परसंड पीशिए आप सिकोटक बेहां तो नहीं लेके जा रहे हैं कि यहां पर आपका शिक्योटी चेक इन होजाएगा जैसे एक फॉल्टिक कर यह देखिए सामने यहां पे आपको अपना मुवाइल आपका कोई इलेक्ट्रोनिक आइटम है वो आपको जमा करवाना है यहां पे इसका कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा है अलाकि फिर भी आपको यहां पे जमा करवाना रहेगा यह देखिए जंता बहुत ज्यादा आ गया है अभी स्टार्टिंग के दिन है इसलिए अब हम सामने अपना मोबाइल लोगरा जमा करवाएंगे वहां पर आपके सूज जमा हो रहे थे पीछे मोबाइल जमा करवाने के बाद में दर्शन के लिए जाएंगे लोकर काउंटर नंबर प्रोपर यहां पे लिखने हुए नंगर नंगर पांच में में अमान रख रहे हैं अन्र फॉर्ट इस तरह का परसाद दिया गया है मंदिर में अंदर से मोबाइल वगर आलाऊ नहीं था तो अमने आपे लोकर में जमा करवा दिया था बहुत वीड बड़का है लेकिन अच्छे दर्शन होए राम दीके आपको भी वीडियो ची लेगे तो लाइक, शेर, सबस्राइब फोरो जुरूर करें था अच्छे घा घागे तो जागे जाम जब जाए जातर सकता है? जान जाए जब जाए दो जाए वीडियो जाए गाओे लागे च्ट राखे है?